Welcome back friends, mission naukri के तहत gk gs के क्वेश्चन की सीरीज़ में हम लोग आज का जो सीरीज है वो सेवेंथ नंबर सीरीज़ देखेंगे। इससे पहले छः सीरीज हो चुके हैं जिनका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स देखते हैं आज के सीरीज़ में क्वेश्चंस। आज के सीरीज़ का पहला क्वेश्चन कहता है आपका कि सतारिया किस राज्य को शास्त्रीय नृत्य शैली है, मतलब कि सतारिया किस राज्य का नृत्य शैली है। तो फ्रेंड्स इनके चार ऑप्शंस हैं और इन चार ऑप्शंस में इसका सही आंसर है जो वो है आपका असम। असम का आपका सतारिया जो है ये लोक नृत्य है। असम का एक और फेमस है जो एग्जाम में क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और वो है आपका फ्रेंड्स बिहू। ठीक है, एग्जाम में बिहू का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। अगर मणिपुर का आएगा तो मणिपुर से मणिपुरी बन जाता है आपका। आंध्र प्रदेश का फेमस जो आता है वो आता है काचीपुड़ी, एग्जाम में पूछा जाता है काचीपुड़ी। और उत्तर प्रदेश की बात कीजिएगा तो उत्तर प्रदेश में कथक है, कजरी है, चारकुला है। जनरली कजरी क्वेश्चन आता है बहुत ज़्यादा एग्जाम में। कजरी कहाँ का है, तो कजरी उत्तर प्रदेश का है, ध्यान रखिएगा। इसका सही आंसर होगा सतरिया का असम हो जाएगा। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकेंड हमारा कहता है कि भारत के प्रथम उर्वरक संयंत्र स्थापित कहाँ किया गया था। तो फ्रेंड्स ये आपका फर्टिलाइजर फैक्ट्री जो है सिंदरी में है। यह कब स्टार्ट किया गया था, तो दो मार्च, दो मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को, दो मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को स्थापित किया गया था। वास्तव में इनका स्टार्टअप उन्नीस सौ चौंतीस में ही हुआ था, लेकिन स्वतंत्रता के बाद इनका फिर से राष्ट्रीयकरण किया गया और इन्हें मान्यता प्राप्त दी गई कब, दो मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है हमारा कि किसी तत्व के समस्थानिक का तात्पर्य क्या है। समस्थानिक का मतलब समान स्थान, मतलब क्या, उस तत्व को डिनोट करता है जिनकी परमाणु संख्या क्या हो, समान हो, तो उसे हम लोग कहेंगे समस्थानिक। कभी कभी क्वेश्चन अगर बदल के देगा तो समभारिक पूछ लेगा आपसे, समभारिक। तो समभारिक का मतलब क्या हुआ, जिसका भार समान हो। तो जिनका समान भार होगा तो वो जिनका द्रव्यमान संख्या समान हो तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, समभारिक कहेंगे। समस्थानिक का एग्जाम्पल हो जाएगा यूरेनियम दो सौ पैंतीस और यूरेनियम दो सौ अड़तीस। तो ये दो एग्जाम्पल आपको, दोनों से आप समस्थानिक को समझ सकते हैं। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु थे जिन्होंने गुरु लिख गुरुमुखी लिपि का आपका प्रतिपादन किया था। तो गुरुमुखी लिपि का प्रतिपादन किसने किया था, तो गुरु अंगद देव जी ने। उसके बाद गुरु अर्जुन देव के बारे में खास बात याद रखना है आपको कि इनकी हत्या किसने कराई थी, तो औरंगजेब ने। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है इनकी किसने कराई थी, औरंगजेब ने। और गुरु नानक सिख गुरु के पहले गुरु थे, फर्स्ट।
उसके बाद गुरु गोविंद सिंह का ये दसवें गुरु थे और दसवें गुरु के साथ एक और बात याद रखना है कि इनका जन्म बिहार में हुआ था, पटना साहिब में। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है हमारा कि यहाँ पे दो कथन है, दोनों कथन के आधार पे तब आंसर का चयन आपको करना है। क्वेश्चन कह रहा है आपको कि हिमालय हिमालय से निकलने वाली जो नदियाँ है बारहमासी होती है, मतलब सालों भर बहती है और इनका उद्गम स्थल हिमालय में स्थित है। बिल्कुल सही बात है, ये दोनों सही है, ये बारह मास भी बहती है और आपका ये इनका उद्गम स्थल भी हिमालय के ग्लेशियर से होता है जो बर्फ के पिघलने से निकलती है। फ्रेंड्स कभी-कभी हिमालय से एक और क्वेश्चन पूछ देता है कि हिमालय से कितना आपका नदी तंत्र निकलती है, तो हिमालय से ध्यान रखिएगा तीन नदी तंत्र निकलती है और तीन में से कौन-कौन, एक सिंधु नदी तंत्र, एक सिंधु जो कि मानसरोवर से निकलती है फ्रेंड्स, दूसरा आपका गंगा नदी, गंगा नदी तंत्र, ये तो पता ही है आप लोग को, गंगा आप गंगोत्री से निकलती है, और तीसरा ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा, राइट फ्रेंड्स, अर्थात कि तीन नदी तंत्र निकलती है, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्रा नदी तंत्र, हिमालय से निकलने वाली तीन नदी तंत्र। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि भारत, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब हम क्वेश्चन करा रहे हो तो आप कॉपी पेज जरूर खोल के रखेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को जरूर लिख लेंगे आप, क्योंकि ये आप यही आपके एग्जाम के लिए जरूरी होगा। उसके बाद कहता है कि राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल की मान्यता कब मिलेगी, जब उनके जो राज्य में, कितने राज्य में उनको जब मिलेगा, प्रादेशिक राज्य में कितने जगह पे उन्हें अगर मान्यता मिल जाती है तब उसे राष्ट्रीय दल का आपका चिन्ह मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा चार राज्य में। चार राज्य में अगर किसी पार्टी को राजनीतिक दल की मान्यता प्राप्त है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता दी जा सकती है, ठीक है। और दूसरा नंबर नहीं तो दूसरा केस एक और है कि अगर वह लोकसभा में अगर या आपका विधानसभा में लोकसभा में अगर छः परसेंट सीट अगर आ जाए, इनको कितना परसेंट सीट है, छः परसेंट सीट है, छः परसेंट एक ही राज्य में आ जाए, पूरा लोकसभा में आ जाए, या फिर दो दो परसेंट सभी में आ जाए, दो दो परसेंट सभी तीन गो में आ जाए, तो इस कंडीशन में भी आपका किसी राज्य को सॉरी किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल की मान्यता प्राप्त हो जाएगी। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पहली बार सहकारी आंदोलन आरंभ किया गया था? तो सहकारी आंदोलन फ्रेंड्स सबसे पहली बार कृषि ऋण को लेकर लागू किया था, अर्थात कि कृषि ऋण को लेकर समस्या थी। सबसे पहले भारत में अगर सहकारी आंदोलन के जनक अगर किसी को कहा जाता है तो वो थे आपके एफ निकोलसन, उनका नाम था एफ निकोलसन, राइट फ्रेंड्स। और इन्होंने कब स्टार्टअप करी थी? तो इन्होंने किया था 1904 में, ठीक है। सहकारी आंदोलन का शुरुआत कब हुआ था? 1904 में एफ निकोलसन के द्वारा। ये सब फैक्ट आपको लिख लेना है जो आगे भी एग्जाम में जरूरी होगा। देखते अगले क्वेश्चन की तरफ।
कहता है कि नींबू बाजगो, इसे नींबू, नींबू भी के जगह नींबू भी कहते हैं, निमी बाजगो, यह बांध किस नदी पर है? तो फ्रेंड्स ये जो बांध है किस नदी पे है? सिंधु नदी पे है। और ये कहाँ पे है? तो लेह में है। कभी कोई पूछ देता है जगह का नाम तो कहाँ पे है? तो ये लेह में है। और इसके अलावा आपको पता है कि कोयना नदी किसकी सहायक नदी है? तो कृष्णा की। कोयना आपकी कृष्णा की सहायक नदी है जो महाराष्ट्र साइड में बहती है। उसके बाद पेरियार आपको पता है कि कहाँ का है? केरला का है। केरला का आपका लाइफलाइन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, केरला का लाइफलाइन पेरियार को। और कराकन आपको पता है कि इंडिया बर्मा बॉर्डर पे बहती है, भारत और म्यांमार के बॉर्डर पे बहती है, राइट फ्रेंड्स, इनके बॉर्डर पे बहती है। कौन? कराकन। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है आपका कि किसी वस्तु की कीमत में अगर वृद्धि में, वृद्धि से क्या समझते हैं आप? तो किसी भी किसी की कीमत में अगर वृद्धि होगी मतलब उसका मूल्य क्या हो जाएगा? मूल्य में आपका गिरावट होगा। क्वेश्चन के ऑप्शन देखिए आप कि अगर किसी भी वस्तु की कीमत में वृद्धि होगी तो क्या होगा कि मुद्रा के मूल्य में वृद्धि होगी, मुद्रा के मूल्य में गिरावट होगी, वस्तु के मूल्य में वृद्धि, या मुद्रा के मूल्य में गिरावट और वस्तु के मूल्य में वृद्धि। ये इसका ऑप्शन नंबर फोर सही होगा कि क्या होगा, मुद्रा का दाम घट जाएगा और वस्तु का दाम बढ़ जाएगा, तब आपको क्या होगा, कोई भी चीज़ महंगी लगेगी, अर्थात महंगाई बढ़ेगी। ध्यान रखिएगा। देखते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस कहता है हमारा कि इसमें से कौन सी पार्टी का संगठन डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, इसमें आपका समता सैनिक दल, स्वतंत्र मजदूर दिवस, रिपब्लिकन पार्टी, ये तीनों का तीनों जो है आपके आपका बी आर अंबेडकर के द्वारा स्थापित किए गए थे। ठीक है, इसमें से अगर देखिएगा तो इसमें से सबका देखते हैं हम लोग। तो रिपब्लिकन पार्टी कब स्थापित की गई थी? तो रिपब्लिकन पार्टी इनके द्वारा स्थापित की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक है, अगर बात कीजिएगा समता सैनिक की तो ये कब स्थापित की गई थी? ये की गई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में, उन्नीस सौ सत्ताईस में। आ, आप अगर बात कीजिएगा स्वतंत्र मजदूर संघ की, तो स्वतंत्र मजदूर संघ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पचपन में। ठीक है, और दलित मुक्ति मोर्चा अर्थात कि दलितों के लिए आपका उद्धार करने का काम तो इन्होंने किया ही था। बात यह आती कि स्वतंत्र मजदूर संघ था, इनमें इनका योगदान था, लेकिन वास्तव में इनकी स्थापना इन्होंने ना करके बल्कि दत्तोपंत ढोंगरी ने किया था, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि ओजोन छेद से क्या तात्पर्य है, अर्थात कि ओजोन लेयर में जो छेद हो रहा है उससे आप क्या समझते हैं? तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये होता है कि ओजोन परत की जो मोटाई है उस मोटाई में कमी आ जाना, राइट फ्रेंड्स। तो पहला नंबर कह रहा है क्षोभ मंडल में ओजोन परत का कम होना। ध्यान रखिएगा क्षोभ मंडल में तो ओजोन परत है ही नहीं, तो क्षोभ मंडल वाले ऑप्शन ऐसे ही बाहर हो गए।
राइट फ्रेंड्स, उसके बाद क्या है कि ओजोन परत में छेद होना, तो ये भी गलत है। ये समताप मंडल में ओजोन परत है आपका, और ओजोन परत की मोटाई जब कम होती है तो इसी को हम कहते हैं ओजोन में छेद होना। राइट फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन कभी कभी पूछ देता है कि कहाँ पर ओजोन लेयर में सबसे ज़्यादा पतला हुआ है, तो ध्यान रखिएगा वो अटलांटिका है। अटलांटिका में क्या हुआ है कि सबसे ज़्यादा पतला स्तर है। ध्यान रखिएगा किसका, ओजोन का। ओजोन का सूत्र ओ थ्री होता है और ये समताप मंडल में पाया जाता है। क्षोभ मंडल आपके लिए किसके लिए जिम्मेवार होते हैं? जितने मौसम चेंजेज होते हैं वो क्षोभ मंडल में होते हैं। क्षोभ मंडल पृथ्वी का सबसे नज़दीक आपका मंडल है। राइट फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्टी नंबर कहता है संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स ये मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को, क्योंकि चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसकी स्थापना हुई थी विश्व शांति के लिए। यह पता है आप लोगों को कि सेकेंड वर्ल्ड वार अर्थात कि दूसरे विश्व युद्ध कब तक चला था? तो दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था। और इसी के बाद ये आपका इनको रोकने के लिए, विश्व युद्ध को रोकने के लिए अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना की गई थी। राइट फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि सूचीबद्ध कीजिए। ध्यान से समझिए और बताइए कि इसमें कौन सूचीबद्ध होगा। पहले इसको ऐसे ही लगा के देख लेते हैं हम लोग। तो अभी हम आपको बताए थे कि पेरियार जो है केरला का लाइफलाइन है, तो पहले बी को तो थ्री से जोड़ लीजिए, पहला नंबर। उसके बाद क्या, ये पता है आपको कि बांदीपुर कहाँ है, कर्नाटका में है, तो क्या कर लीजिए, डी को आप जोड़ लीजिए किससे, वन से जोड़ लीजिए। अब बच गया आपका इंद्रावती और सिमलीता, इंद्रावती और सिमलीपाल, ठीक है, दो बच गया। तो इंद्रावती किससे रिलेटेड है आपका, छत्तीसगढ़ से, तो क्या हो जाएगा ए का फोर, और आपका क्या सिमलीपाल जो बच गया किससे हो जाएगा, ओडिशा से, सी का दो। तो इस तरह से जिस ऑप्शन में होंगे वो हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यह ध्यान रखिएगा कि पेरियार किससे है, केरला से, बांदीपुर कर्नाटका से। बांदीपुर और पेरियार दो क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए दोनों का जगह जरूर याद रखेंगे आप। आगे देखते हैं हम लोग, कहता है कि कौन सा संयंत्र तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? तो फ्रेंड्स वो मापता है आपका हाइड्रोमीटर। कौन मापता है, हाइड्रोमीटर। अगर वही रहता है, इसमें ड के जगह पे ग रहता, अगर हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर रहता तो हाइग्रोमीटर से क्या होगा कि इसकी गहराई मापी जाएगी पानी की, ठीक है, समुद्र की गहराई मापी जाएगी अगर हाइग्रोमीटर होता तो, लेकिन हाइड्रोमीटर है इसलिए यह गुरुत्व मापा जाएगा। उसके बाद क्या कहते हैं कि हिप्सोमीटर, हिप्सोमीटर क्या करता है कि आपका द्रव की ऊंचता मापता है, हाइट को मापता है। और ग्रेविमीटर क्या करेगा, तो ग्रेविमीटर वास्तव में किसी पानी, किसी पानी के सतह पर अगर तेल की मात्रा है तो उसको मापने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, ग्रेविमीटर का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन फिर कहता है कि आपको सूचीबद्ध करना है कि कौन सा कारखाना कहाँ पे है।
तो रेलवे का उपकरण, मोटर वाहन, पोत निर्माण और साइकिल, ये ल है साइकिल, ठीक है। तो पोत निर्माण तो पहले कोची से जोड़ लीजिए, सी को वन, ध्यान रखिएगा एग्जाम का नियम है जो पहले पता उसको लगाइए। तो साइकिल आपका क्या हो जाएगा, पोत निर्माण कोची। उसके बाद बच गया साइकिल। साइकिल वास्तव में किसका काम करता है, तो ये आपका स्टील वाला काम है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, डी का थ्री, अर्थात कि भिलाई। अब क्या बच गया आपके पास, मोटर वाहन और आपका उपकरण, आपका रेल रेलवे उपकरण हो गया। तो ठीक है, रेलवे उपकरण के लिए कहाँ पे है, तो रेलवे उपकरण का आपका लुधियाना में है, तो ए का टू हो गया, तो ये भी मैच कर गया। उसके बाद क्या आपका, उसके बाद कौन बच गया आपका, बी नंबर। तो बी का क्या बच गया, बी का मोटर वाहन है कहाँ, जबलपुर में, तो बी का फोर। तो इस तरह से ये मैच कर जाएंगे। कभी भी आंसर देखने की जरूरत नहीं कीजिए, पहले कोडिंग कीजिए, कितना आपको पता है उसके हिसाब से आंसर कर लीजिएगा आसानी से। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है हमारा प्रोटीन पौधे में जो आपका नाइट्रेट अवशोषित करता है उसे पौधे किस रूप में परिवर्तित कर देते हैं, तो बाद में प्रोटीन में बदलता है और इसी प्रोटीन का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, राइट फ्रेंड्स। जैसे दलहन तिलहन पौधे से हमें प्रोटीन मिलती है, क्यों? क्योंकि वो घुले हुए नाइट्रेट को प्रोटीन में बदलता है। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हवा में जो परागण की क्रिया होती है उसे क्या कहते हैं, तो जो हवा में होगा, वायु में होगा, उसे क्या कहेंगे, वायु परागण। जो कीट के द्वारा होगा कीट परागण, पंछी के द्वारा पंछी परागण। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कहता है कि युवा जो कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंदर ट्रेनिंग कर रहा है, ठीक है, यह किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो फ्रेंड्स यह प्रारंभ किया गया है राष्ट्रीय कौशल विकास समिति के द्वारा, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन अभी पूछ देता है कि बताइए कौशल विकास योजना कब स्टार्ट की गई थी, तो फ्रेंड्स ये जुलाई 2015 में स्टार्ट किया गया था, जुलाई 2015 में, याद रखिएगा आप लोग। देखते अगले क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है, तो जम्मू कश्मीर है। जम्मू कश्मीर में केसर का उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा, और इसके लिए जम्मू कश्मीर सेब के लिए भी फेमस है, ठीक है, सेब के लिए हिमाचल प्रदेश भी फेमस है, याद रखिएगा आप लोग। देखते अगले क्वेश्चन की तरफ। कहता है आपको जल शोधन की कौन सा तरीका सूक्ष्म जीवों को नष्ट नहीं करता है, यानी कि मारता नहीं है, यह ध्यान रखिएगा। तो उबालने से सूक्ष्म जीव मर जाएंगे, अगर क्लोरीन डाल दिया जाए तो भी मरेगा, पराबैंगनी विकिरण से ही मरेगा। लेकिन अगर फिल्ट्रेशन करते हैं, निस्यंदन का मतलब क्या, अगर फिल्टर करते हैं तो फिल्टर करने से मरता नहीं है बल्कि छनाकर अलग हो जाता है। इसलिए सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो।
देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि एनएसडीएल का पूरा नाम क्या है? तो एनएसडीएल का पूरा नाम है friends national securities depository limited. मतलब क्या, यह शेयर मार्केट का काम करता है। किसका काम करता है? Share market. और इंडिया में शेयर मार्केट का कंट्रोल, पहले एनएसडीएल के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए। एनएसडीएल की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक है। और ये शेयर मार्केट को कंट्रोल करता है। तो शेयर मार्केट का कंट्रोलिंग जो हेड क्वार्टर हेड डिपार्टमेंट है वो कौन है? तो हेड हेड डिपार्टमेंट जो होता है इसका सेबी होता है, stock exchange board of India, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। ये ध्यान रखिए, क्वेश्चन पूछता है कि सेबी का मुख्यालय भी पूछ लेता है, तो मुंबई याद रखिएगा आप लोग, मुंबई। स्थापना कब? उन्नीस सौ बानवे में। एनएसडीएल की स्थापना कब? उन्नीस सौ छियानवे में। काम किस लिए करता है? तो शेयर मार्केट का। राइट फ्रेंड्स, देखते अगले क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है कि किसी जीव के जो दंश होते हैं, मतलब किसी जीव के काटने से जो आपकी खुजली उत्पन्न होती है किस अम्ल के कारण होती है? तो फ्रेंड्स वो है आपका फॉर्मिक अम्ल। जैसे चींटी काटती है तो चींटी काटने के बाद आपको खुजली होती है, तो किस कौन सा अम्ल उसमें होता है? फॉर्मिक एसिड उसमें पाया जाता है। देखते अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ अवस्थित है? ठीक है, तो ये समुद्री उद्यान है तो कंफर्म है कि समुद्र के बीच होगा। तो फ्रेंड्स ये है अंडमान एंड निकोबार में। कहाँ पे है? अंडमान एंड निकोबार। और इनका जो राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, यहाँ पे है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कभी कभी पूछ जाता है कि बताइए इंडिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो ध्यान रखिएगा लद्दाख में। कहाँ पे है? लद्दाख में। और कभी कभी पूछ जाता है कि सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा जिम कार्बेट। क्या नाम होगा? Jim Corbett. तो ध्यान रखेंगे, तीन क्वेश्चन यहाँ से निकल जाएंगे आपके लिए। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन कहता है कि कुछ नहीं, कुछ नहीं में से कुछ का निकलना, कुछ नहीं में से कुछ का निकलना किस नियम के विरुद्ध है? तो नियत अनुपात के नियम का विरोध है। नियत अनुपात कहता है कि जितना आपके पास है उतना ही बाहर निकलेगा, लेकिन ये कहता है कि कुछ नहीं भी है फिर भी कुछ बढ़ जाएगा। जैसे हम लोग कहते हैं जीरो में ना लंबाई है, ना चौड़ाई है, ना ऊंचाई है, लेकिन अगर इन डॉट को मिला दे तो एक लाइन बन जाती है। तो यह नियत अनुपात के विरोध में आता है। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है आपका भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो फ्रेंड्स इसमें जो देखा जाए तो मैक्सिको से होकर नहीं गुजरती है, क्योंकि इंडो आपका क्या होता है कि इंडोनेशिया, केन्या और ब्राजील, इन क्षेत्रों से होकर यह गुजरती है। राइट फ्रेंड्स, देखते अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन अगर देखें तो क्या कहता है हमारा, विश्व के इतिहास में पहला परमाणु आपदा यानी कि पहली बार परमाणु बम का अर्थात कि एटम बम का इस्तेमाल कब किया गया था? तो एटम बम का इस्तेमाल कब पहली बार किया गया था? तो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर किया गया था। हिरोशिमा कहाँ है भाई? तो हिरोशिमा जापान में है। किसके द्वारा किया गया था? तो यूएसए के द्वारा किया गया था। और दूसरा का कहाँ किया गया था? तो नागासाकी में। कहाँ किया गया था? नागासाकी में। ये भी आपका जापान में है, ये भी कहाँ है आपका? जापान में है। और किसके द्वारा किया गया था? तो ये भी यूएसए के द्वारा। कब किया गया था? तो 9 अगस्त को। दो बम गिराए गए थे, एक 6 अगस्त को हिरोशिमा पे और 9 अगस्त को नागासाकी पर। इसी के बाद सितंबर में अर्थात कि 2 सितंबर को विश्व युद्ध बंद हो गया था। राइट फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि हस्तांतरण मूल्य का संबंध किससे है? तो हस्तांतरण मूल्य का संबंध जनरली क्या होता है कि बॉर्डर एरिया में जब पैसों का करों का आदान प्रदान होता है तो उससे हम लोग कहते हैं हस्तांतरण मूल्य। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा कि कर और लेखांकन से संबंधित हस्तांतरण मूल्य होता है। क्लियर फ्रेंड्स, देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टी कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई ट्यूबवेल द्वारा होती है? तो ट्यूबवेल द्वारा सबसे ज्यादा सिंचाई की बात कीजिएगा तो यूपी है। यूपी में ट्यूबवेल के द्वारा भी और नहरों के द्वारा भी सबसे ज्यादा होती है। राइट फ्रेंड्स, उसके बाद अगर देखिएगा तो मध्य प्रदेश और बिहार आते हैं। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कहता है आपका कि गौतम बुद्ध जो अपनी किस भाषा में वो अपने संवादों को भेजे थे, तो उनकी भाषा क्या थी? पाली भाषा थी। एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे मार्कआउट कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो विश्व एड्स दिवस कितने तारीख को मनाया जाता है? एक दिसंबर को। ध्यान रखेंगे आप लोग। एक मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो एक मई को आपका मजदूर दिवस मनाया जाता है। बारह जनवरी और एक अप्रैल को क्या मनाया जाता है आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से किस शहर में बांग्लादेश द्वारा नया कूटनीतिक केंद्र की स्थापना की जा रही है? तो फ्रेंड्स वो जगह कौन सा है? चेन्नई में। चेन्नई में स्थापित कौन कर रहा है? तो बांग्लादेश। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि आपका फुटबॉल में ध्यानचंद का पुरस्कार 2017 में किससे सम्मानित किया गया था? ये 2017 का सवाल है, ये क्वेश्चन आएगा नहीं आपके एग्जाम में। देखिए इसको, बंगाल के विभाजन को रद्द किया गया था किसके द्वारा? तो लाया किसके द्वारा गया था पहले ये जान लीजिए। ये 1905 में, जुलाई 1905 में किसके द्वारा लाया गया था? तो ये लाया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा। किसके द्वारा लाया गया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। लेकिन इसको रद्द करने की बात यह हुई थी 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा लाया गया था, कर्जन के द्वारा, हटाया गया लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। ठीक है, चलिए आशा है फ्रेंड्स कि ये आपको सीरीज अच्छा लगा होगा, आप जरूर देखें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you very much friends.